हम लोग बात करेंगे कि इंग्लिश पढ़ाना शुरू कैसे किया जाए जब हम बच्चों को इंग्लिश पढ़ाना शुरू करते तो ये मान के चलते हैं कि A, B, C, D सिखानी है A for Apple, B for Ball, सब लोग इसी तरह से इंग्लिश पढ़ाना शुरू करते हैं लेकिन हम लोगों ने समने इसी तरह से इंग्लिश पढ़ी है लेकिन इससे हुआ क्या है कि जादा तर लोग जो है वो आज भी ये कहते हैं कि हम लोग इंग्लिश बहुत धारा प्रवा पढ़ नहीं पाते हैं फ्लूएंटली इंग्लिश पढ़ नहीं पाते हैं तो कुछ सालों से इंगलिश में phonetics के सहारे से इंगलिश पढ़ाना शुरू किया जाता है आप लोगों ने जो आपको वीडियो content दिये गए हैं उसमें आपने देखा होगा कि teachers ने ए, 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 apple शुरू किया है ना कि ए for apple तो ये a की जो आवाज है, b से जो b की आवाज है, इन सब को हम लोग phonetics कहते हैं ये phonetics की जरूरत क्या है? सबसे पहले तो हम को ये समझना है कि जब हम English के letters पढ़ाते हैं या Hindi की word माला पढ़ाते हैं तो उसका उदेश सिर्फ एक है कि बच्चे को लिखना और पढ़ना और बोलना तीनों चीज सिखाई जाए Hindi में बोलना हमें सिखाना नहीं पढ़ता है क्योंकि जादा ता जहां ये video content जाएगा आपकी भाशा हिंदी है लेकिन English में बोलना भी उतना ही ज़रूरी है सीखना क्योंकि ये भाशा हमारी अपनी नहीं है तो हिंदी और English में पहले हम एक मिनिट comparison करेंगे तुलना करेंगे हिंदी जो है वो completely phonetic है जो हम लिखते हैं जो हम पढ़ते हैं वही बोलते हैं जब का लिखेंगे तो हम उसको का ही पढ़ेंगे उसकी sound कभी भी का से अलग नहीं होगी ऐसा नहीं है कि कहीं का की sound जो है वो का सुनाई पढ़े और कहीं सा और कहीं का ऐसा नहीं होता है ये मुश्किल इंग्लिश में आती है क्यों कि हिंदी जो है वो संस्कृत से उत्पन हुई है जादा तर जो हमारी भाषाएं है वो संस्कृत से ही निकली है और बाद में उसमें उर्दू के अंश आए है या क्षेत्रिय भाषाओं के अंश आए है English जो है उसके शब्द जो है वो कम से कम 6-7 भाषाओं से मिलकर के English language बनी है उसमें Latin, Roman, Greek, German, French हर प्रकार के words आए है तो एक ही अक्षर जो है वो दो या तीन तरीके से उसका उचारण होता है और वो बच्चे के लिए बहुत ही confusing होता है तो हम लोगों को English जो है उसका तीन तरीके से हमें बच्चे को अक्षर ज्यान English का कराना है जो English के letters हैं वो हमें तीन तरीके से बच्चे की शुरुआत जब कराते हैं तो तीन तरीके से कराते हैं इसको हम लोग कहेंगे three-sided approach तीन साइडेड अप्रोच क्या हुआ एक तो अक्षर का नाम नेम दूसरा उस अक्षर को पहचानने के लिए कोई प्रतीक या कोई सिंबल और तीसरा उस अक्षर में से क्या आवाज निकल रही है नाम, प्रतीक और आवाज नेम, सिंबल और साउंड ये तीन चीजों के साथ हमें बच्चे को पढ़ाना शुरू करना चाहिए प्रतीक की जरूरत इसलिए है कि एक साथ अगर हमने 25-26 लेटर्स बच्चे को सिखाने हैं हमें A to Z सिखाना है तो वो भूल जाएगा बच्चा बहुत छोटा होता है जब आप शुरू करते हैं चाहे जिस क्लास से शुरू करें इंगलिश की पढ़ाना चाहे क्लास 3 से शुरू करें चाहे क्लास 6 से शुरू करें लेकिन बच्चे के लिए ये बिलकुल नई language है तो A और B और C अब जिसे A है या F और T है वो सकता है कि बच्चे के दिमाग में confusion हो इसके लिए जब हम शुरूआत करते हैं तो हमें symbol लेने पड़ेंगे या प्रतीक हमें उसका लेना कोई पड़ेगा जिससे की देखते ही बच्चे को वो letter पहचान में आ जाए इसलिए हम ऐसे सिखाते हैं कि A apple लेकिन उसके साथ हमें sound जरूर सिखानी चाहिए शुरू से ही तो हम उसको लाते हैं कि A apple बट A says A A A कहता है A A दूसरी बात हमने sounds जो है जैसा मैंने अभी आपसे कहा कि English में एक ही letter जो है वो कभी कभी दो या दो से भी अधिक तरीके से बोला जाता है लेकिन हमने जो sound चुनी है बच्चे को शुरू में सिखाने के लिए वो हमने ये देखा है कि छोटे छोटे words तो बच्चा शुरूआत कोई भी भाशा सीखने के जब शुरूआत होती तो छोटे शब्दों से होती है तो उन छोटे शब्दों में जो sound इस्तेमाल होती है हम वही sound बच्चे को सिखाना चाहते है शुरू में और बाद में जैसे जैसे भाशा पर उसका अधिकार बढ़ता चला जाएगा तब फिर दिक्कत अपने आप खतम हो जाएगी ता हम उसको सिखाएगे कि नहीं ये इसकी आवाज इस letter की आवाज ये भी होती है और ये भी होती है और ये भी हो सकती है तो confusion बच्चे के दिमाग में शुरू से हम नहीं डालेगे इसलिए जो प्रतीक हम सिखाते हैं वो ऐसे सिखाएगे कि जो हम sound सिखा रहे हैं उस से उस प्रतीक का नाम शुरू होता हूँ जैसे की मैं आपको दो उदारण देना चाहूंगी जैसे C है C letter जो है English का वो जितने छोटे शब्द हैं हमारे पास cup है, cut है, cat है, caught है इस तरीके के जो भी हमारे शब्द है, can है उन सब में हमें आवाज मिल रही है का की जो sir के आवाज वाले C के शब्द हैं वो शुरू में जब आप English स्काना शुरू करेंगे तो sir के आवाज हमें नहीं मिलेगी क्योंकि हम certificate है, center है, central है, इस तरीके के जो शब्द हैं जहां हमें C के आवाज सा मिल रही है, वो हमारे बच्चों के काम के अभी नहीं है तो एक दो साल में जब बच्चे को इंगलिश पढ़ने के आदत हो जाएगी और उसके मन से ये निकल जाएगा कि ये एक विदेशी भाशा है या ये हमारे लिए नहीं है तब हम आराम से उसको इन शब्दों को सिखाएंगे और ये बता देंगे कि ये जो है इस वकत हमें C की आवाज सा मिल रही है शुरुआत में उसको हमें कनफ्यूस करने की जरूरत नहीं है उसी तरीके से जैसे G है उसकी आवाज हमको G मिलती है छोटे शब्दों में जहां भी हमारा ऐसा होता है तो वहां हमको गन है, गलास है, गर्ल है उसमें G की आवाज हमें गा मिलती है जब बच्चा बड़ा होगा तो वो पढ़ेगा अपने आप जैनरल है, जियोग्रफी है, इस तरीके के वर्ट जो है वो बहुत बाद में बच्चे के काम में आएंगे इसलिए हम लोग जो उसकी आवाज पहले सोच लेंगे कि हमें बच्चे को कौन सी आवाज पहले सिखानी है और जो उसका प्रतीक है वो भी हम उसी तरह सिखाएंगे कई बार ऐसा हो जाता है, यह क्यों कन्फूजन होता है जैसे आई है, अब आई की आवाज हमें दो कौनसोनेंट्स के बीच में हमें आई की आवाज मिल रही है तो ज्यादा तर आई जो है, आई से शुरू होने वाले वर्ड इस और इन है और बीच में जो हमें आई की मिलेगी तो वो बिग है, फिग है, सिट है, फिट है इस तरीके के आवाज हमें i की मिलेगी तो उसमें हमें छोटी i की आवाज मिल रही है अगर हमने इसका प्रतीक बता दिया कि i ice cream तो i की आवाज नहीं मिल रही है बलकि हमें बताना पड़ेगा कि i की आवाज आई है तो जब हम उसको big सिखाएंगे या हम उसको sit पढ़ना सिखाएंगे तो वो sight भी पढ़ सकता है स, I, T, Sight जो की गलत हो जाएगा इसलिए जब हम बच्चे को किसी भी चार्ट खरीद के लाएं बजार से या हम खुद बना के सिखाएं या हम draw करें तो हमेशा हमें अपने लिए ध्यान रखना है कि बच्चे को जो हम प्रतीक बता रहे हैं कि सीवे लेटर का वो प्रतीक इस प्रकार के होने चाहिए कि हमारी sound जो हमें इस्तिमाल में चाहिए वो ही sound हम बच्चे को शुरू से सिखाएं तब तो कोई फाइदा है नहीं तो बच्चे के दिमाग में बराबर confusion चलता रहेगा तो हमें शुरुआत जब अंग्रेजी पढ़ाने की करनी है तो हमें 26 अक्षर सिखाने है 26 अक्षरों की आवाज सिखानी है बच्चे को बताना है कि यह अक्षर का नाम है बी अक्षर का नाम है बी क्या कहता है ब ब से शुरू हने वाला शर्थ क्या है फिर यह आप चुनिए कि वो ball है कि वो bat है कि boy है आप कुछ भी सिखाईए वो आपकी मर्जी है उसका उद्देशिक एवल यह है कि बच्चा बी पहचानने लगे बच्चों को अक्षर का पहचान करवानी है जो इंग्लिश के लेटर्स है जो 26 लेटर्स हैं जब हम उनको इखटे बात करते हैं उनके बारे में तब हम कहते हैं इंग्लिश अल्फबेट तब हम उसके लिए शब्ज उस करते हैं English alphabet जैसे हिंदी की वर्ण माला है और वर्ण माला में हमारे पास 48 अक्षर है उसी तरीके से जब English की बात करते हैं तो 26 हमारे पास letters है ये हम सीखेंगे letters 26 letters है जो की सब मिलाके English का alphabet बनता है ये जब letters हम सिखाना शुरू करेंगे तो इसमें खास बात जैसे मैंने बोला कि प्रतीक उसी हिसाब से चुने गए है जो हमें sound इस वक्त सिखानी है और वो जब हम sound सिखाएंगे तो हमें कभी-कभी किसी-किसी sound के लिए अपनी body language का भी उपयोग करना है अपने इशारा ऐसा करना है कि बच्चा इशारा देखते ही वो letter जो है जैसे हम चाहते हैं वैसे बोलने लगे कई letters ऐसे हैं जिनको कि हिंदी में हम जब लिखते हैं तो उसको लिखके हम आपको ठीक से बता नहीं पाते हैं तो लेकिन बोल रहे हैं हम और आप लोग उसको ध्यान से सुनिएगा और कोशिश करिएगा कि अपने कख्षा में उसी तरीके से उसको बोले ये पहला जो step है अगर ये सही पार हो गया तो आगे चल के बच्चे के उच्चारण में कभी कोई गलती नहीं होगी कभी भी कोई गलती नहीं होगी जैसे एग है तो एग में एग की अवाज छोटी आ रही है अगर हमने हिंदी में हमारे पास उसको लिखने के लिए कोई तरीका नहीं है ए से एड़ी होता है हमने ए ही लिखा है लेकिन आपको बताना है एग छोटी अवाज और आगे चलके बच्चा कभी एग नहीं पढ़ेगा आगे चलके बच्चे का उच्चारण हमेशा सही होगा उसमें टीचर्स को भी आसानी है और बच्चों के लिए भी बहुत ही उप्योगी है इस तरीके से बताना देखे अब मेरे साथ साथ आप सिखिए ए ए ए ए ए एपल ए ए एपल ए इसका नाम है ए इसकी अवाज है ए क्या बोलता है? ए ए क्या बोलता है? ए ए ए एपल फॉर शब्द का इस्तमाल नहीं करें क्योंकि जब बच्चा अक्षर जोड जोड के शब्द पढ़ेगा तो अगर आपने उसको B, A, T लिखके दिया तो बच्चा बोलेगा B for ball, A for apple, T for tree लेकिन उसको तीनों को मिलाके बैट बनेगा ये बच्चे को समझ में बहुत ही मुश्किल से आता है ये जब बच्चे अटकते हैं इसलिए हमें कोशिश करनी है कि हम शुरू में ही for का इस्तमाली ना करें हम तीनों चीज़ें सिखाते जाएं और फिर एक-एक चीज़ हम गायब करते जाएंगे शुरू आत में हम तीनों चीज़ सिखाएंगे A, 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 Apple और Apple जैसे बोल रहे हैं कोशिश करेंगे कि वो जो आवाज आएगी A की वो वैसे ही आए जैसे हम Apple में कहते हैं अगर हमने A की आवाज A बता दी तो वो A नहीं आएगी और हमें Apple सिखाने के लिए A की आवाज बहुत जरूरी है A में से अवाज बच्चे के लिए जो हमें ढूंडनी है वो A है हम बच्चे को एज वाला A नहीं सिखा रहे हम Apple वाला A सिखाएंगे शुरू में क्योंकि बच्चा जो है वो As और At ये दो छोटे शब्द सीखेगा Am, As और At शुरूबात में उसके अलाबा हर जगा A बीच में आएगा दोनों तरफ consonants आपको मिलेंगे Hat, Bat, Cat, Bag, Sag तब आपको A की ही आवाज चाहिए A की आवाज नहीं चाहिए इसलिए हम लोग कोशिश करेंगे कि बच्चा शुरू में आवाज A सीखे, A ना सीखे लेकिन उसको पता होना चाहिए कि ये A है A, A, Apple B, B, Ball C, Cup D, D, Doll E, अब ये थोड़ा मुश्किल है मैं इस पे एक स्टार बनाती हूँ ताकि आप हमेशा याद रखें कि इस पे हमें बहुत ध्यान देना है E, A, Egg E, A, Egg तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि आप अगर एक उंगली हाँ लगा के उसको हमेशा सिखाए E, Egg मतलब हमें एक छोटी सी आवाज निकालनी है, Egg जैसी आवाज हमें Elephant में मिल रही है जैसी आवाज हमें Egg में मिल रही है उस तरीके की आवाज हमें बच्चे से चाहिए E, Egg ये छोटी आवाज छोटी छोटी आवाज एफ फ़ फिश एफ फ़ फिश जी फिर इसको ध्यान रखने वाली बात है कि हमें जी में ज़ नहीं कहना है जी ग ग्लास एच ह हट अब आप इसको हाउस भी सिखा सकते हैं और हट भी सिखा सकते हैं आई ये और एक थोड़ा सा मश्किल वाला है आई आई इक और हमने इसको इंक पैन किया क्योंकि कोई मिलता नहीं है शब्द की साउंड सिखाने वाला पहले हम लोग सिखाते थे इंक पॉट अब हो क्या गया है कि बच्चे इंक पॉट ही नहीं जानते हैं क्योंकि स्याही कलम दवात वाला कॉंसेप्ट ही खतम हो गया है तो yes एक बना दीजे कि भई यहां से इंक भरते हैं इसकी कैप खोल के तो ये है इंक pen आप चाहे तो इंक के लिए एक छोटी सी ये बना दीजे इनको बता दीजे कि इसमें स्याही भरी हुई है उसको इंग्लिश में कहते हैं इंक, इंक pen जे जजग जजग, के क काईट, एल ल, लायन, लायन हमने खासतार से चुना है क्योंकि ल लायट भी हो सकता है, लायम्प भी हो सकता है, लैमन भी हो सकता है lion की बात यह है कि जादा तर लोग lion को गलत बोलते है loin कहने लगते है loin नहीं है, lion है इसी समय आप इसको आराम से सिखा सकते है lion, बड़ा मुझ खोलके, बड़े आकी मातर लगाके, lion m, ma, mango n, na, nest आप net भी बना सकते हैं, आपको जो अच्छा लगे na की आवाज वाले कई शब मिल सकते है nest इस तरह सीधी साधी तरीके से बना के एक डाल जरूर बना दीजे ताकि वो अगर अच्छी drawing ना भी हो तो उसको बच्चे को समझ में आ जाए कि ये घोसले के लिए na nest अन न नेस्ट ओ आओ औरेंज ओ आओ औरेंज पी पर पैरिट पी पर पैरिट एक लाइन यहां लगा दीजे ताकि वो पक्का हो जाए कि ये और कोई चेडिया नहीं है ये तो ताही है क्यू क्वा क्वीन क्यू क्वा क्वीन आर र रैट एस स स सन टी टर ट्री यू यू अ यू में भी बहुत ध्यान से सिखाईएगा क्योंकि यू की अवाज अक्सर बच्चे फिर भूल जाते हैं और यू यू बोलने लगते हैं लेकिन हमको यूनिवर्सिटी बहुत बाद में आएगा यूनियन बहुत बाद में आएगा यूनाइटेट बहुत बाद में आएगा और पहले क्या आएगा जहां पे यू की अवाज अ मिल रही हैं हट और बन और जग और कप और नट इन सब में यू की अवाज हमें अ मिलेगी इसलिए इसको बहुत ध्यान से पढ़ाना है वी वर वैन वी से भी शब्द आसानी से मिलते नहीं है इसलिए वैन कर दे रहे हैं हमने इसको जब ड्रॉइंग करी तो इसको हमने यहाँ एक गोला बना दिया सीधे कर देते तो बच्चे इसको बस समझते हैं इसलिए हम कोशिश करते हैं कि बस और वैन में फर्क है और बच्चों को हसाईए बताईए टेडी मेरी ड्रॉइंग्स बनाईए और उनको बताईए कि देखिए यह वैन होती है और जो बस होती है वो बिलकुल चौकोर वैसी होती है आयत आकार में होती है और वैन में थोड वॉल डब्यू वॉल एक्स इसको बच्चे क्रिस्मस ट्री भी कह सकते हैं पर आप इनको समझाने के लिए बताईए कि एक्समस ट्री है यह एक्समस ट्री है और एक्स से भी शब्द बहुत कम आपको शुरू होने वाले मिलेगे एक्सरे होता है तो ऐसी चीज दुखदाई क्यों बच्चों को बताई जाए हाला कि बच्चों को पता होता है वाई में आप एक येलो कुछ चिपका दीजे कहीं से पीला रंग रंग दीजे वाई येलो क्योंकि जो किताबे होती है उनमें यॉट बना होता है यह एक तरीके क जिसमें की मस्तूल होता है और उसमें सेल बनी होती है लेकिन बच्चे फिर उसको बोट से QWTR करते हैं यह tastes को यह यह फिर क्लार्ट चलके नहीं आता है लेकिन हमको बहुत जल्दी जैसे ही बच्चे लेटर सीख लेंगे फिर हमें colors तो पढ़ाने ही हैं उनको इसलिए शुरुवात ही आप इससे कर दीजे कि यह येलो जेट जीब्रा जेट जीब्रा और इसमें भी ध्यान रखेगा कि ये जेब्रा नहीं है ये जेब्रा भी नहीं है इसमें बिंदी लगा के जीब्रा और हम लोग British तरीके से अंग्रेजी पढ़ाना पसंद करते हैं भारत में इसलिए हम इसको Z कहते हैं लेकिन ये जीब्रा क्यों कहलाता है क्योंकि अमेरिका और बहुत से देशों में जेड नहीं बोला जाता है जी बोला जाता है देखिए जैसे जी टीवी है उसको जेड टीवी नहीं कहते हैं तो ये जो ज, जीब्रा, ज, ज, जीब्रा, वाई, य, य, येलो, ज, ज, जीब्रा, बड़े एकी मात्रा लगा के बोलेंगे, तो सही उच्चारान आएगा, ज, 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 जीब्रा, एक बार जब बच्चे को नेम, सिम्बल और साउंड, तीनों चीज़ें जब बच्चे को आपको लगे कि आपनी क्लास में ज़्यादा तर बच्चों को ये समझ में आने लगा है, तब हम डॉजिंग करेंगे, डॉजिंग के मतलब ये है कि कई बार बच्चे एक धरब्रवा उसको याद कर लेते हैं, एक सीक्वेंस में याद कर लेते हैं, वो भी गलत हो जाता है कि A, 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 B, B, बॉल तो वो बिना देखे बोलने लगते हैं, रट जाता है उनको, तो अब आप ऐसा करिए कि उनसे करिए कि हम जिसके ओ दिखाएंगे वही वाला बोलना है, तो उनकी ये जो लाइन से रटने की जो प्रक्रिया है, उसको हमें तोड़ना है, तो आप उनको दिखाईए, हाथ में रूलर या पैंसल कुछ ले लीजे और फिर यहां पे लाइए, G ग ग्लास, C क कप, E ए ए एग, E ए ए एग, K क काईट, L ला लायन, T to tree, इतना जब आपको लगे कि बच्चे का पका हो गया, तब हमें इनको symbols से दूर करना है, symbols पे जो इनकी dependence है, जो ये उन पर पूरी तरह से निर्भर हैं अकशर पहचांदने के लिए, वो dependence हमको बिल्कुल खतम कर देनी है इसका अर्थ ये है कि T पहचानने के लिए ट्री बना होना जरूरी नहीं है Z पहचानने के लिए जीबरा की तस्वीर होनी जरूरी नहीं है E पहचानने के लिए एग होना जरूरी नहीं है तो अभी तो आपने एक चार्ट आप बना लें लेकिन इस समय आप उस चार्ट का मुँ पलट दीजिए उसको छुपा दीजिए और ब्लैक बोर्ड का इस्तमाल करते हुए सिर्फ साउंड और नाम बच्चे से बुलवाएंगे जब ये नहीं होगा तो बच्चे को बोलना है बी ब ब और आप ये तो आपकी सुविधा के लिए है तो आप ये सिर्फ भी ही रहेगा और आप पूछेंगे नेम बी What does B say? B क्या बोलता है? B. B क्या बोलता है? B. C क्या बोलता है? कब ना वो कैट कहेगा ना वो कब कहेगा अब इस समय आपको ये भी करना है कि जो छोटे-छोटे words और हो सकते हैं उसी sound से शुरू होने वाले वो बच्चों को थोड़ा बताने की कोशिश करिए हो सकता है बच्चों को खुद भी थोड़ा सा idea हो लेकिन इतना idea English का नहीं होगा लेकिन आप भी कोशिश करिए जैसे मैंगो है आप मग भी बुलवाईये उनसे आप उससे मंकी भी बुलवाईये कुछ भी बुलवा सकते हैं तो बच्चे को idea होगा कि एक ही sound से कितनी सारी शब्द बन जाते हैं और ये जब हम बीच बीच में से पूछते हैं तो इसको हम लोग dodging कहते हैं इसको हम लोग dodging कहते हैं इसको हम लोग dodging कहते हैं तो आप सिर्फ letter लिखिए और उससे फिर dodging का जो दूसरा चरण है वो ये होगा कि आप उससे कहिए कि अच्छा हमें नाम नहीं चाहिए हमें सिर्फ आवाज बताओ जब हम बी लिखें तो तुम बी में मत बोलो तुमको ये नहीं कहना है कि बी ब ब तुम ये भी मत कहो तुम सिर्फ ये कहो ब एन आप लिखिए और बच्चे बोलेंगे स ये आपका dodging का दूसरा चरण होगा पहले चरण में आपने प्रतीक हटा दिये symbols हटा दिये और बच्चा जो है letter और sound दोनों बोलेगा उसके बाद सिर्फ sound आप बुलवाईए सिर्फ sound आप पहले letter पहचानवाना शुरू कर दीजे dodging में खाली बी लिखा और बच्चा बोलेगा भी ब ना भी बोले तो कम से कम letter उसको पहचानने आने चाहिए उसके बाद आप सिर्फ sound की dodging करिए और इस वक्त इसके ऊपर आप कम से कम हफदा दस दिन अपनी English Class में लगाईए इसमें बिलकुल भी जल्दी मत करिए क्योंकि अगर आपने इस वक्त जल्दी करी तो बच्चे की sound clear नहीं होगी इसमें आप खेल भी करा सकते हैं बच्चों के class को अपने दो दल में विभाजित कर दीजे और एक से नाम बुलवाईए और एक से sound बुलवाईए और उनकी खेल करवाईए और देखे कौन से ही बोलता है त letters और sounds बिना symbol के तब हम आगे छोटे-छोटे शब्द अक्षरों को मिलाकर पढ़ना शुरू करेंगे लेकिन ये level आने तक teacher को पक्का हो जाना चाहिए कि मेरी class के अधिकतर बच्चे जो हैं वो हर letter को A से लेकर Z या Z तक सब की sound अच्छी तरह से पहचानते हैं और थोड़ी सी भी सहायता के साथ वो 26 sounds बच्चे अराम से बोल सकते हैं तक हमने सीखा कि हम अंग्रेजी की वर्ण माला या जो 26 letters है उनको हम बच्चे को कैसे सिखाएं ताकि बच्चा जो है letters को पहचाने भी और letters में जो आवाज हमें मिल रही है उस आवाज को पहचाने बोले और उसका उप्योग करना सीख चाएं अब एक और चीज है जो English के लिए खास है वो है sight words sight का मतलब है देखना द्रिष्टी तो sight words वो शब्द होने चाहिए जिनको देखते ही बच्चा पहचान जाएं उसके लिए spelling रटने की जरूरत नहीं होनी चाहिए यह जो spelling शब्द है यह शब्द भी English के लिए ही लागू होता है हिंदी में spelling नाम की कोई वस्तू नहीं होती क्योंकि हम जो सुनते हैं वही बोलते हैं और वही लिखते हैं अगर आपको लिखने को लिखना है तो आप कहेंगे लिखना अब आप इसको spelling माल ले या कुछ भी म पड़ेगा अगर उसको मात्रा ग्यान हो गया है तो वह लिख सकता है लिखना आप कहेंगे लिख और अगर हमने मात्रा ठीक से सिखाई है तो वह लग में छोटी की मात्रा लगा कि उसको लिख बना लेगा हम पूछेंगे इसमें कोई मात्रा है बच्चा कहेंगा नहीं है तो सीधा सीधा का लिखेगा ना न में बड़े आकी मात्रा बच्चा यह आप लगा लेगा तो हमारा पूरा शब्द बन जाएगा लिखना लेकिन इंग्लिश में जैसा पहले भी हमने बताया कि एक ही अक्षर अलग-अलग साउंड होती है एक ही जैसे सुनाई पढ़ने वाले शब्द अलग-अलग तरीके से लिखने में उसके भिद्धता होती है कभी-कभी किसी में कोई तर्क भी नहीं हम लगा सकते कि ऐसा क्यूं है लेकिन फिर भी वो शब्द उसी तरह से लिखा और पढ़ा जाता है आप साइट शब्द को ही देख लीजे तो साइट में ना जी का कोई आचित है ना हा का कोई आचित है लेकिन ये SIGHT ही इसकी स्पेलिंग है तो इसे लिए स्पेलिंग की जरूरत पढ़ती है और इंगलिश सीखने में बच्चे को हजारों स्पेलिंग याद करनी ही पढ़ेंगी फोनेटिक से हम भशा को सिर्फ आसान कर सकते हैं लेकिन स्पेलिंग रटने की प्रक्रिया को हम पूरी तरह से मिटा कभी नहीं पाएंगे ये ज़रूर है कि computer पर spell check के सहारे से आप बहुत से spelling सही कर सकते लेकिन फिर भी हर बच्चे को English सीखने के लिए spelling तो रटनी ही पढ़ती है हम लोग ये चाहते हैं कि English जब बच्चा को sounds आ जाए तो बहुत जल्दी बच्चा meaningful sentences पढ़े तागी उसको पढ़ के ये लगे कि अरे ये तो पूरी बात है और ये बात मैं समझ सकती हूँ ये खाली कोई हवाई शब्द नहीं है कि जिसको कि बस मुझे रट लेना है मैं पूरी पूरी बात इंग्लिश में लिख सकती हूँ, पढ़ सकती हूँ, बोल सकती हूँ और समझ सकती हूँ ये खुशी जितनी जल्दी आएगी बच्चे का डर भी खतम हो जाएगा इंग्लिश से और बच्चे को खुद किताब पढ़ने की इच्छा होने लगेगी जहां आपने ये इच्छा पूरी कर दी बच्ची की आप ये इच्छा उसके मन में जगा दी तो आपका पढ़ाना सफल हो जाएगा इसलिए हम लोग साइट वर्ड्स को बहुत शुरू में ही ले आते हैं आपको लगेगा कि अभी जिस बच्चे ने ए पहचानना सीखा है या सी में से का कि अबाज आती ये सीखा है इतनी जल्दी इतने बड़े बड़े शब्द लाने का क्या मतलब है लेकिन आप जब पढ़ा कर देखिए इस तरीके से और आपके बच्चे जब बहुत जल्दी मीनिंगफुल मतलब जिन बातों का उसको मतलब समझ में आए ऐसे पूरे पूरे वाक्य जब पढ़ने लगेंगे बच्चे तो जो आनंद बच्चों को मिलेगा जो आनंद आपको मिलेगा उसका हम अभी कोई वर्णन आपसे कर नहीं सकते केवल यह प्रैत्न करने की बात है तो करके देखते हैं हम लोग Sight Words, Sight Words के मतलब वो शब्द जो हम बार-बार दिखाएंगे मगर हम उनको ध्वनी में तोड़ेंगे नहीं हम उसकी Spelling नहीं रटाएंगे यह वो शब्द हैं जिनको बच्चा सिर्फ देख कर सीखेगा इसका सबसे आसान तरीकाई है क्योंकि ऐसे तो Sight Words बहुत सारे हैं इंगलिश में कोई अंती ही नहीं है लेकिन हम क्या करेंगे कि जो Sight Words हम सूचते हैं कि अंग्रेजी शुरू करने वाले बच्चों के लिए जरूरी है उनको थोड़े थोड़े शब्दों को हम एक जगा लिखते जाएंगे उनको दस-दस दिन के लिए रोज हम सिर्फ दो बार उनको रिवाइस करवा देंगे और आप देखिएगा कि दस दिन में वो बच्चा देख देख कर ही वो शब्द सीख जाएगा उन शब्दों को जब हम छोटे-छोटे साउंड वाले शब्दों के साथ मिलाएंगे तो पूरे-पूरे वाखिए बच्चा बहुत जल्दी पढ़ने लगेगा साइट वर्ड्स तीन तरहें के होते हैं पहला जो है नो लॉजिक तरकहीन इसमें हम कोई आपको तरक नहीं बता सकते कि इसकी आवाजी आती है और ये ऐसे बनता है ऐसे बनता है बस हमें मान के चलना है कि ये शब्द ऐसा है तो है हम उसमें कुछ नहीं कर सकते जैसे पहला शब्द इस तरह के शब्दों का मैं उधारण दूंगी स्कूल इसको आप साउंड के सहारे नहीं बता सकते कि इसमें क्यूंकि जादा-तर सी और ये जो है ये चा की साउंड मिलती है जब हम चा कहेंगे रिच है, सच है इस तरह के शब्दों में हमें CH की साउंड हमें मिलती है चा तो ये स्कूल में ये क की साउंड आ रही है तो इसलिए पहला साइट वर्ड जो है ये इस तरीके के जहें शब्द हम कुछ ऐसे ले लेंगे की जिनमें कोई तरक नहीं है जैसे माए है माए है अब ये साउंड हम सिखा रहे है वाए की और हम माए में आई की आवाज आ रही है तो हम माए को हम उसको साइट वर्ड की तरीके से लिख देंगे और अगर हम रोज बच्चे को दिखाएंगे ये देखो ये क्या है माए हम एम वाई तोड़ेंगे नहीं साइट वर्ड की खासियत है कि हम उसको तोड़ेंगे नहीं हम ये नहीं कहेंगे एम वाई माई जैसे हमें एक गेंदे का फूल तो दस दिन दिखाएंगे कि ये गेंदे का फूल है तो बच्चा पहचान लेगा कि ये गेंदे का फूल है मा कहती है बेटा कटोरी उठा लाओ कटोरी लाओ तुमको दाल परस दें इसमें तुमको खीर दे तो वो कटोरी वर्ड इतनी बार इस्तेमाल होता है कि थोड़े दिन में जैसे ही बच्चा बोलना सीखता है वो कटोरी समझ चाता है इसी तरीके से sight words है मा नहीं बताती कि ये धातु की वनी हुई गोल चीज है इसमें हम खाना खाते हैं इसी तरीके से ये sight words है इनको हम तोड़ेंगे नहीं इनके spelling नहीं कहेंगे हम homework भी नहीं देंगे कि हम वाई माई याद करके आओ बिल्कुल नहीं हम सिर्फ दिखाएंगे कि sight words में कि देखो ये है माई ये बाई ये स्कूल इस तरह के sight words हम बनाएंगे तो एक teacher के लिए सबसे आसान ये है कि एक पुराना calendar ले लीजिए और जो मोटा वाला pen होता है marker होता है color होता है उससे ये शब्द थोड़े थोड़े करके लिखतीजे जब आपको लगे कि हमारे बच्चे ये जितने 8-10 words लिखे हुए हैं वो उनको याद हो गए हैं देखत बस पलटके उसको revise कराते रहिए तो एक calendar पर इस प्रकार के sight words आप लेख सकते हैं तो ये जो तीन तरहें के sight words हैं इनमें पहले तरीके के words वो हैं जो की इनको हम किसी logic से किसी तर्क से हम नहीं समझा सकते कि ये spelling ऐसी क्यों बनी दूसरी तरहें के sight words ऐसे होते हैं जो की इंग्लिश नहीं सीखेगा बहुत जल्दी वो इस्तेमाल उसको करने ही पड़ेंगे छोटे भी words हैं बड़े भी words हैं जैसे दी इसके पास भी हमारे पास इसका कोई logic नहीं है लेकिन ये बहुत जरूरी वाले शब्द हैं तो ये होते हैं तीसरी तरह के शब्द ऐसे हैं जो की बच्चे को खुशी देते हैं और बच्चे उनको बहुत जल्दी सीखेंगे इसमें आप नाम डालिए अपनी कख्षा के बच्चों के नाम लिखतीजे बच्चे उसको देखते ही पहचान जाएंगे हाला कि बड़ी बड़ी भी spelling हो सक सकती है किसी की श्वेता है माल लीजे तो बहुत लंबी spelling होगी लेकिन बच्चा जो है बिना उसको एस ही डबलू टीए यह समयाद किये बिना फट से कम से कम हर बच्चा या बच्ची अपना नाम उसमें देखके तुरंत पहचान ले आपका स्कूल जिस जगह पर है उस आप इसमें अपने तरह तरह से साइट वर्ड्स के लिए इस वाले में ग्रुप्स बनाईए कि चलिए इस बार हम इनको तीन चार खाने पीने की चीजों के नाम लिख देते हैं आप लिखी लीजे उसमें पूरी लिखिए जले भी लिखिए इंगलिश में और बच्चा जो उनको फिल्मों का शौक हो कहीं से कुछ क्योंकि बच्चे आप दिखाएं टीवी ना दिखाएं लेकिन कुछ तो फिल्मों की जानकारी होती हो उनसे पूछे तुम्हें कौन से अक्टर या अक्टरस पसंद नाम कहीं लिख दीजे और बच्चे देखके इतने खुश होंग उसमें कुछ पहली कैटेगरी के कुछ दूसरी कैटेगरी के कुछ तीसरी कैटेगरी के शब्द जो हैं वो आप कैलेंडर के पन्ने पर लिखना शुरू कर दीजे एक हफता लगा रहने दीजे उसके बाद उसको पलट दीजे नए शब्द डालिए और पिछले शब्द जो हैं वो revise करते रही है खोल-खोल के तो आप ये देखिए कि महीने डेड़ महीने के भीतर बच्चों के पास 30-40-50 शब्दों की भंडा आ जाएगा कुछ sight words जो ज़रूरी है वो हम यहाँ पर लिखते हैं उनको इसी तरीके से आप सिखाएंगे सबसे जरूरी बात sight words सिखाने में यह है कि इसमें हर शब्द अलग है हम लाइन में लिखेंगे blackboard पे इसका आर्थ यह नहीं है कि आप लाइन से वो words पढ़वाएं तीन या चार से जादा एक लाइन में शब्द नहीं आते हैं लेकिन आपको उन शब्दों की जगहा बदलनी है ताकि बच्चे लाइन से ना पढ़ना शुरू कर दें क्योंकि यह अपने आप में हर sight word अलग है यह कोई वाक्य नहीं बना रहे हैं यह कोई बात पूरी नहीं कह रहे हैं तो जो आपके पास calendar में तीन अगर दस शब्द लिखे हैं तो आप उनमें से चुन के words blackboard पर भी लाके लिख सकते हैं कि यह क्या लिखा है उधर देखके बताओ calendar में देखो और बताओ कि यह मैंने क्या लिखा मान लीजे कि आपने किसी का नाम जान की है और उसम आप उसको अगर आप दिखाएंगे board पर लिखे बच्चत तुरंत बताएंगे कि यह जौनपूर है तो शुरू से उनको यह समझाईए कि यह हर शब्द अलग-अलग है जैसे हम शुरू हमेशा sight words करते हैं I, my, by तो ऐसा मत करिएगा कि I, my, by, to, do, you ऐसे line wise ना चले सिखान के लिए शुरू में ऐसे करिए फिर इन शब्दों के स्थान हिलाते रहिए sight words के स्थान हिलाते रहिए और blackboard पे लिख लिखके भी अलग-अलग पूछते रहिए ताकि बच्चे जो हैं उनको एक साथ ना रटें कोई भी शब्द अलग से देखते ही पहचान जाएं अब झाल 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 इसका ध्यान रखना है कि आवाज छोटी हो चोटी आवाज के साथ क्योंकि तू जो है वो एक अलग शब्द होता है अंग्रेजी में जिसमें दो ओ लगते हैं उसका मतलब होता है भी ये तू दू यू इसलिए क्योंकि इसका कोई तर्क नहीं है कि दू को हम दू क्यों कह रहे हैं जैसे रूम बोलेंगे तो उसमें हम दो ओ लगाते हैं तो डू में एक ही ओ क्यों है अगर हम तर्क लगाए तो हम इसको तर्क के साथ साथ नहीं समझा सकते इसलिए हमें ऐसा करना पड़ेगा तो डू यू यू में भी कोई लॉजिक नहीं है हम इसको किसी तरह नहीं समझा सकते कि ये वाई ओ यू मिला के यू क्यों बना अब तो मोबाइल के मैसेज़े में सब लोग सीधे यू ही लिखते हैं और लोग you so no go यह बहुत जरूरी है सिखाने क्योंकि हम उनको ओ की आवाज और सिखा रहे हैं इसमें ओ आ रही है so no go he she the love good like school mother father brother sister friend teacher अब आपको कोशिश यह करनी है कि इनकी जगहें बनलते रहें ताकि बच्चा लाइन से ना रट ले I am I buy to do you देख इधर रहे हैं खेल उधर रहे हैं और जब आप पूछ रहे हैं तो बच्चे को पूरा याद है to do you so no go क्योंकि हम इसी तरह चार्ट में या कैलेंडर में लिख देते हैं तो उसलिए ज़रूरी है कि आप ऐसे सिखाएं और फिर इनी में से ढून ढून के शब्द को blackboard पे लिखिए और बच्चा जो है देखते ही उसको पहचान लेना चाहिए इसके बाद आप इसमें happy words जोडते रहिए कि उनके नाम उनके parents के नाम हो आपके बहुत ज़रूरी है कि जिस जगह आपका विद्याले है उस जगह का नाम भी ज़रूर होना चाहिए व और बाद में आप फिर अपने मन से सोचते रहिए कि आज हम दो और चीज़ें को सिखा दें तो चलिए station लिख दिया hospital लिख दिया इस तरीके की चीज़ें भी हो सकती है कि आप बच्चे को बड़े बड़े शब्द जो है बच्चा देखते ही पहचान जाए उसमें उसको र साथ-ाठ से ज्यादा साइट वर्ड्स नहीं हो तो ज्यादा अच्छा है ताकि बच्चे के मन में कोई confusion नहीं होना चाहिए जब बच्चों को अराम से सारे आपके letters के sounds पता चल गए और वो लोग बिना किसी symbol के sounds को पहचानने लगे तो reading की शुरुवात की जानी चाहिए sounds को पका करने के लिए आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आप इनको क्योंकि जब छोटे बच्चे लिखना सीखते हैं और पढ़ना सीखतें English जहां English medium schools होते हैं तो वहाँ पर वो क्या करते हैं कि बिल्कुल nursery से ही English चालू हो जाती है लेकिन और schools में कई बार ऐसा होता है कि English जो है देर से चालू होती है तो बच्चों को लिखने में कोई दिक्कट नहीं होती उनको पहले से ही Hindi और numbers लिखना आता है तो सारे letters आप लिखवा करके sound के साथ उनको सिखाते चाहिए dictation के रूप में आप दीजे उनको कि सिर्फ sound बोल दीजे प तो उमीद कीजिए कि बच्चा P लिखेगा र, स, अ, ओ, ए, इस प्रकार से आप करते चलिए तो बच्चे जो हैं वो लिखना सीख जाएगे लेकिन अब चलिए हम लोग पढ़ने की शुरुआत करते हैं जिससे की बच्चा ये कुश हो कि हम शब्द पढ़ लेते हैं सबसे पहले हम शुरू करेंगे two letter words से सिर्फ दो अक्षरों के मेल से जो शब्द बन जाते हैं आ म आम आ न आ अन आ स आस अ ट आट अ फ फ इण आ इन इन इस इस इट इट अस इस इस तरह से जब हमने दो अक्षर के वर्ड्स पढ़ाने शुरू कर दिये अब हम जैसे मैट्स में पहाड़े होते हैं टेबल्स होती हैं बिल्कुल उस तरीके से हम लोग अपनी अपनी फोनिक टेबल्स बना सकते हैं बच्चों के पढ़ाने के लिए सबसे पहले हम लोग शुरू करेंगे अट से क्योंकि ट की जो साउंड है यह सबसे क्लियर साउंड होती है इसमें कोई गलती होने की संभावना नहीं होती है इसमें कोई भी कंफ्यूजन नहीं होता है आपने एट यहां भी पढ़ा दिया है पहले से पढ़ा हुआ है तो बच्चा जो है वो यह समझ लेगा कि एट यह क्या है दोनों मिला के पढ़ो तो एट इसको हम लोग थोड़ा खेल खेल में भी सिखाते हैं कि देखिए यह दो बच्चे हैं यह एट यह दोस्त है अब दो लोगों में खेल नहीं हो पा रहा है तो हम एक तीसरे बच्चे को बुलाएंगे बारी-बारी से बहुत सारे बच्चे खेलना चाते हैं मगर यह खेल जो है सिर्फ तीन बच्चे मिलकर खेल सकते हैं कोई भी कालपनिक खेल आप सोच लीजे कि यह तीन ही मिलके खेल सकते हैं तो तीसरे बच्चे जो बहुत सारे लाइन लगा के खड़े हुए हैं यह बारी-बारी से आएंगे और इनके साथ उनके नाम या उनकी आवाजें मिल जाएंगी तो उनको इस तरीके से पढ़ाना है यह एट है यह बच्चों को पहले ही पता है अब आप इनको कहिए कि यह जो एक तीसरा बच्चा जो है वो इस खेल में शामिल होने के लिए हाथ बढ़ा रहा है और इसको बहुत ही ध्यान से बताना है कि यह जो साउंड है यह इसमें मिल जानी चाहिए तब ही आपको एक अंतिम साउंड नहीं तो हमारे फ्लोर पे अब जब थ्री लेटर वर्ड्स हम शुरू करेंगे फोनिक टेबल्स हम उसकी बना लेंगे सबसे पहला हम कॉम्बिनेशन जो है लेना चाहिए वो है एट एट बच्चा पहले ही जानता है कि जब दो आसपास हो जाते हैं तो यह हम इनको पढ़ते हैं इखटे पढ़ते हैं एट और इनको हम खेल में भी सिखा सकते कि यह दो बच्चे हैं और यह मिलके खेल रहे हैं यह दो बच्चे जब इखटे होते तो इनका नाम होता है एट अब नएा गेम कोई खेलना है जिसमें कि एक और बच्चा चाहिए और बहुत सारे बच्चे लाइन से लगे हुए कि हमें भी खेलना है तो एक एक करके बच्चे को यह आवाज देंगे पहला है ब और आप ऐसे बना सकते हैं कि ये बच्चा जो है आ गया और इसने भी इनके साथ हाथ मिला लिया अब हम इस साउंड को मिला के पढ़ेंगे ब ये हाथ मिलाना आपको एक दो बार थोड़ा करना पढ़ेगा बोड़ पर तो जिससे कि एक्टम क्लियर आइडिया हो जाए कि ये आवास इसमें जाके मिल जानी चाहिए बाट बैट और मैं इससे में याद दिलाना चाहती हूँ कि देखिए इसलिए हम लोग कहते हैं कि बी फॉर बॉल या बी बा बॉल ये बहुत दिनों तक नहीं चलाना चाहिए नहीं तो फिर बच्चा ये ऐसे पढ़ता है इसको बी और फिर एटी तो फिर फॉनेटिक्स का कोई फाइदा नहीं रह जाता उसको बी एटी बैट तो रट नहीं पड़ेगा तो इस तरह पढ़ने में आप इनसे कहिए बाट बैट कर एट कैट फ एट फैट हम इस तरीके से हम लोग शब्द बनाते जाएंगे अब चूंकि ट की साउंड बच्चे को पक्की तोर पर आ गई है तो अब हम इसके साथ इप और वावल जोड़ देंगे ए को हटा देंगे और इसकी जगा आप ओ या आए या यू को ले आईए अभी इ को मतला आईए क्योंकि ए और इ में बहुत कंफूजन होता है ए और ए इसमें कंफूजन होता है तो ए की साउंड सिखाते सिखाते इ को थोड़ा देर में लाईए बाकी तीनों को ले आईए A, E, I, O, U में I, O, U पहले ले लेना हमेशा अच्छा होता है ताकि बच्चे का तब तक एकदम confusion हट जाता है तो फिर अगर हम इसमें अब table बनाएंगे T को ऐसे ही रखते हैं और sound को, बीच की sound को हम बदल के O कर देते हैं उसी तरह बताएंगे A, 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 A से हमारी टेबल और ट की बन गई अब हम इसी तरीके से आगी चलेंगे और इट की टेबल बनाएंगे और देखिया इट तो हमने पहले ही बच्चे को सिखाया हुआ है इट उसको पता है टू लेटर वर्ट्स में इट था तो इट की टेबल भी ऐसे ही चलेगी ब इट बिट फ इट फिट प इट पिट इस तरीके से सा इट शिट सा इट शिट इस तरीके से हम लोग अपनी टेबल बना लेंगे जब आपके ए आई ओ और फिर अब यू की साउंड ले लीजे अट बाट बट नाट नट काट काट हाट हट सबसे अखिर में आप इकी साउंड से तीन लेटर के वर्ड्स वाली साउंड के साथ पढ़ाएं और बार-बार उंगली इधर लगाएं ताकि बच्चे को याद रहें कि हमें छोटी साउंड निकालनी है ब एक्ट बैट प एक्ट पेट स एक्ट सेट न एक्ट नेट ग एक्ट गेट इस तरीके से जब इतना आपने बहुत धीरी स्पीड से कर लिया और आपको लग रहा है कि बच्चों को मज़ा आ रहा है पढ़ने में अब आपके लिए खुला आकाश है आप जितने चाहिए उतने कॉंबिनेशन्स अपने आप बनाईए जैसे की एक्ट इस तरीके से इस तरीके से एक के कई सारे बना लिए उसके बाद फिर आई के बना लीजिये ह, इ, ड, हिड, ब, इ, ड, ब, ट, इ, न, ट, प, इ, न, प, इ, न, प, इ, न, प, इ, इस तरीके से आपके बनते चले जाएंगे सिर्फ एक कॉम्बिनेशन आपको अभी अभूइड करना है उसको ना चुएं तो अच्छा है वो है ए आर का क्योंकि हम ए सिखा रहे हैं एक ही साउंट लेकिन हम लोग जब कार और फार और बार ये जब हम बोलते हैं तो हमारी आवास बड़े आ की आती है जबकि इसमें इसके हिसाब से एर होना चाहिए तो अगर हमने सी ए आर लिखा तो बच्छा क्यार पढ़ेगा क्यार तो वो अमेरिकन प्रणूंसियेशन में ब्रिटिश तरीके से बोलने में तो वो ठीक है लेकिन इंडिया में हम लोग क्यार या बैर या फैर नहीं कहते है हम लोग फार कहेंगे, बार कहेंगे, कार कहेंगे, मार कहेंगे, पार कहेंगे इसलिए हम लोग ए आर के कॉंबिनेशन को नहीं सिखाते हैं बलकि अच्छा यह होगा कि सी ए आर कार लिखके आप इसको साइट वर्ड्स में शामिल कर दीजे तो बच्छा कार सीख जाएगा साइट वर्ड्स रोज दिखा दिखा कर बहुत सारे साइट वर्ड्स यह ऐसे हैं कि बच्चा देखकर ही पहचान जाएगा कि यह लिखा हुआ है बिना रटे और इधर हमने पहले दो लेटर्स के और उसके बाद तीन लेटर के वर्ड्स फोनिक कली मतलब उसकी आवास के साथ उसको पढ़ने सिखा दिये अब वकत आ गया है कि हम पूरे पूरे वाक्य जिनका मतलब निकलता है और जो बच्चे को यह मैसूस हो कि हाँ अब हम इंग्लिश में अपनी पूरी बात लिख सकते हैं और पूरी पूरी बात लिखी हुई अराम से पढ़ सकते हैं और यह अग बिल्कुल अंदर से निकल जाएगा हम क्या करेंगे कि साइट वर्ड्स को मिलाएंगे फोनिक वर्ड्स के साथ अपना वाक्य बनाने के लिए और साइट वर्ड्स शुरू में जादा लीजिए फोनिक वर्ड्स कम लीजिए साइट वर्ड्स को पॉइंट आउट करते रहें कि इसी पैंसिल या स्केल की साहता से बच्चा याद्र करें यह चार्ट साइट वर्ड्स का उसके सामने होना चाहिए अब आप इसी में से वर्ड्स निकाल लीजे माल लीजे उदाहरण के लिए हमने माय निकाल लिया अब एक कोई फोनिक वर्ड यहाँ पे डाल दिया आप चाहें तो इसको अंडरलाइन कर दीजे ताकि बच्चा इसको आवाज के साथ पढ़ें और इसको ऐसे आप पॉइंट आउट करिये अब धेर सारी चीजें ऐसी हो सकती है जो थ्री लेटर वर्ड्स में आपको मिल जाएं जो बच्चा ये पढ़ें कि हाँ ये भी अच्छा है मेरा ये भी अच्छा है अब आप इसमें कुछ भी डाल सकते हैं इतना चुकि उसने अल्रेडी पढ़ा हुआ है तो उसको रिपीट करने में बहुत आसानी होगी माई कप कप माई अब वापस जाए माई पे पहले कप पढ़ ले वापस जाए माई पे माई कप इस गुट फिर इसको मिटा दीजे कुछ और लाद डाल दीजे माई हएट क्या हुआ हैट माई हैट माई पे फिर वापस जाए ताकि अब कंटिनुवेशन में सेंटेंस पढ़ा जाए पूरा माई हैट इस गुट अब आप यहाँ कुछ भी डाल सकते हैं कुछ भी और बहुत सारे सेंटेंस पढ़ सकते हैं माई बैट इस गूड माई कैट इस डो गूड माई हट इस गूड माई डॉग इस गूड कुछ भी और इसी तरीके से हम लोग फिर बहुत सारे सेंटेंस कर सकते हैं शिरू अगर हमने आए से किया और इसमें साइट वर्ड में हम माई लगा देंगे आई लाइक और दिखाइए लाइक मुझे पसंद है या लव कर दीजे लव दिल दिखाएं मुझे क्या पसंद है आई लव आई लाइक आई लव आपकी मर्जी है आप यहां कोई भी शब्द लिख सकते हैं आप अगर लव लिख रहे हैं तो दो चार बार उसके नीचे हार्ट बना दीजे बच्चे को बिलकुल पक्का हो जाएगा कि यह शब्द जो है वो लव है अपको क्या क्या चीजे पसंद है I love my cup I love my mother यह तो पूरा ही sight words आपके आजाएंगे I love my sister I love my friend I love my school बहुत सारी चीजे और sight words में नहीं होगी तो three letter words में cat, dog, cup, hat कुछ भी आता चला जाएगा पूरे पूरे sentences भी आपके sight words में से निकल रहे हैं I go to school I go to school I love my school I love my school I love my mother I love my sister I go to school by bus by bus अब इसको अंडलाइन कर देंगे तो यह बच्चे को पता है कि यह हमें phonically पढ़ना है the cup is hot तो the जो है आपका sight words में से निकला cup phonic है is phonic है her order hot is phonic इस तरीके से हम लोग three letter के words और इनको मिला मिला कर हम लोग पढ़ते चलेंगे तो बच्चे के sentences पढ़ने की शुरुवात हो जाएगी अग हम लोगों ने देखा कि किस तरीके से three letter words तीन अक्षर के शब्द और sight words मिला करके हम लोग बच्चों को language पढ़ने की शुरुवात कर सकते हैं तो आईए थोड़ा आगे बढ़के अब four letter words पे आ जाएं और इसमें दो शब्द जोड करके जैसा हमने पहले भी बताया था कि हिंदी भाषा में हमारे पास word माला में जादा अक्षर हैं लेकिन इंग्लिश में हमें 26 letters से काम चलाना पड़ता है तो इसमें हमें बहुत सारी जो sounds हैं वो हमें 2 letters जोड के मिलती हैं तो उन 2 letters को जोड करके फोनिक तरीके से किस तरीके से हम बच्चों को पढ़ाएंगे तो इसमें सबसे पहले हम लोग लेते हैं श कि श यह आवाज हमको मिली श अब आप इसको किसी भी तरीके से जब आप इनको साथ में आपने पढ़ा दिया कि जब यह साथ में होते हैं को यह बोलेंगे श अलग-अलग से यह कहेगा सा और हम लेकिन जब यह साथ होंगे तो हमको आवास मिल रही है श, तो जहां ये श हुआ तो जब आप शब्द लिखेंगे पच्चों के पढ़ने के लिए तो इनको आप जब अंडरलाइन कर देंगे एक साथ, तब पढ़ने में ये आसानी होगी कि उसको पता है कि ये दो मिला करके हमें एक नई साउंड बना के पढ़ना है, उसको दारण देखिए क एश कैश, फ इश फिश, द एश देश, प ओश पश ह, आ, श, हश, अब ध्यान दीजेगा, ये अकीला है, तो इसमें ह, एक्च में से हमें ह की आवाज मिल रही है हमने इसको अंडरलाइन कर दिया, स और ह जब पास पास होंगे, तो हमें श की आवाज मिलेगी म, ए, श, म, श, अब इस श, हमें एंड में मिल रहा है ये श, बहुत सारे शब्द जो हैं वो श से ही शुरू होते हैं, वो भी इनको पढ़ने में बच्चों को बहुत आनंद आएगा श इप शिप, श आप शॉप, श अट शट, श एड शेड इस तरीके से श की आवाज सिखा लीजिए अब आते हैं, च, ये जब पास-पास होते हैं, तो हमें आवाज मिलती है, च, च, और इस च की आवाज भी आप उसी तरीके से सिखाएंगे, कि पहले च से शुरू होने वाले, और फिर च से अंत होने वाले, और हर जगा आप अगर इसमें शुरू के कुछ दिनों तक लाइन लगाती रहेंगी, तो फिर आपको दिक्कत विल्कुल नहीं होगी, जो बच पढ़ना है, इसको मिला करके हमें च पढ़ना है, च एप चैप, च ऑप चौप, च एट चैट, च इट चिट, फिर जहाँ पर शब्द च में अंत हो रहा हो, जहाँ पर शब्द को अंत चा में हो रहा है, जैसे चा में किया था, बिल्कुल उसी तरह से चा में करेंगे, र, इ, च, रिच, स, आ, च, स, च, म, आ, च, म, च, इस तरीके से चा वाले शब्द हम लोग सीखेंगे, जब चा और शब्द की अच्छे से आदत हो जाए बच्चों को पढ़ने की, उसके बाद हम आर वाले शब्द लाएंगे, जब दो कॉंसोनेंट्स के साथ मिल जाते हैं, और दो कॉंसोनेंट्स में एक कॉंसोनेंट आर होता है, मतलब जब दो व्यंजन मिलते हैं और उन दो व्यंजनों में से एक व्यंजन आर या र की अवाज होती है, तो हिंदी में भी र आधा हो जाता है, दो व्यंजन अगर होते हैं, अगर ग और र बगल बगल है, तो ग्र होगा, इसी तरीके से इंगलिश में भी, अगर दो कॉंसोनेंट्स एक साथ होंगे, तो आर की अवाज आधी या छोटी हो जाएगी, तो भ र ब्र का र क्रा टा र ट्रा पार प्रा डर दर र दर फारा, फ्रा。 गर गरों मुट्राइब अग्रह, ट्राइब प्राएब ब्राएब अब इन में भी तरीका वही होगा शुरू में हम लोग इन से शुरू होने वाले शब्द डूण लेंगे और फिर जब थोड़ी से आदत पढ़ जाएगी तो end में हर बार इसको underline करने की याद रखना है फिर जब एक बार बच्चे अच्छी तरह पढ़ने लगेंगे तो उन्हें किसी भी सहारे की जरूरत नहीं होगी जैसे शुरू करने वाले जैसे शब्द हैं जैसे क्र औ प क्रॉप फ्र औ ग फ्रॉग ड्र अप ड्रॉप ट्र ए म ट्राम प्र ए म प्रिम ब्र ए ग ब्रैग इस तरीके से आपके आर वाले शब्द जितने भी हो सकते हैं बचों को ये कर दीजे और बीच में ये बदलते रहिए बीच का जो ये आपका वावल है अ, इ, आ, ओ, यू बदलके कोशिश करिए कि मीनिंग्फुल वर्ड्स हो मगर ये पढ़ने के लिए जरूरी नहीं है कि हर वर्ड का मीनिंग आपके बच्चों को आता हो बहुत सारी वर्ड्स ऐसे हैं जो अभी उनके इस्तमाल के नहीं होगे कोई बात नहीं ये सिर्फ पढ़ने के लिए कि पढ़ना सहज हो जाए बच्चा सही सही वर्ड्स को पढ़ सके जैसे ब्रिम शब्द है ये अभी इस्तमाल ये नहीं करेंगे प्रिम शब्द है ब्रैग है ये बच्चे अभी इस लेवल पर बिल्कुल नहीं इस्तमाल करेंगे लेकिन वो पढ़ लेंगे और आपको कितना अनंद मिलेगा कि बच्चा जो है चार अक्षर के वर्ड आराम से पढ़ रहा है जब आपका च, श और आर वाले आगए तब आप ट वाले शब्द लाइए जो ट वाले शब्द है शुरू के लिए वो सबसे अच्छा रहेगा कि आप ट के साथ उसको S मिला करके कर दीजे उसमें बहुत सारे वर्ड कवर हो जाएंगे उसके बाद फिर वो अपने आप करने लगेंगे स्टर स्टर बहुत सारे शब्द इसमें पढ़ लेंगे और फिर आप S के साथ T की जगा आप और भी कॉंसोनेंट्स ला सकते हैं स्टर वाले देखिए स्टर एप स्टर स्टर आप स्टर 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 एप म स्टर स्टर एग स्टर स्टर इस तरीके से बहुत सारे शब्द आपके बन जाएंगे फिर आप ये स्टर शब्द जो है वो बाद मिलाए तरीका वही रहेगा फिर आप सोचिए कि किस तरीके से हम बाद मिला सकते हैं स्टर की साउंट यूस्ट पा ओस्ट पोस्त बढ सर बस्त नेस्त नेस्त ला ओस्त लॉस्ट लॉस्त बस्ट बस्ट मास्ट मस्ट इस तरीके से हम लोग कर सकते हैं इसमें आपका मन करें तो स्टार जरूर बताईए लेकिन ए आर वाले जो शब्द हैं उनको आप अलग से सिखा दीजे उसमें कार, फार, बार इस तरह के शब्द लाने के बाद तब आप स्टार भी ला सकते हैं जिससे की वो आ की आवाज आए बीच में ए की आवाज ना आए तो इस तरीके से आपने डबल साल लेटर वाले जो शब्द हैं जब आप ये सिखाने लगेंगे तो बच्चे की वोकैबलरी, शब्द रचना, पढ़ने की स्पीड, सब कुछ अच्छे से बढ़ जाएंगे आपके जो बुक के लेसंस हैं उसमें जो शब्द हैं उनमें बहुत सारी शब्द ऐसे होंगे जिनकों कि आप इस तरह फोनिकली आप उसको तोड़ तोड़ के बच्चों से पढ़वा सकते हैं और जैसे जगहों के नाम है या किसी का नाम है व्यक्ति का नाम है या फिर जो नए शब्द आते हैं उनको आप साइट वर्ड्स की तरह पढ़ाईए जैसे आपने I, my, buy, to, do, you इस तरीके के साइट वर्ड्स के साथ चुरुआत की थी अब आपको करना ये है कि हर लेसन के कम से कम 10-15 साइट वर्ड्स जो है वो आप अपने कैलेंडर पर किसी भी पेपर पर लिखकर जब तक कि वो पार्ट आपका चल रहा है उसको क्लास में लगा दीजे और उनको रोज दिखाईए तो बिना रटे ही बहुत सारे स्पेलिंग बच्चों के दिमाग में वैसे ही बैठ जाएंगे और वो कम से कम देखते ही पढ़के वो वर्ड्स वो समझ लेंगे उसके बाद जरूरत पढ़ने पर वो उसकी स्पेलिंग याद करेंगे इस तरह फोनिक तरीके से पढ़ने से और साइट वर्ड्स को साथ में मिलाने से स्पेलिंग रटने का बोज कम हो जाता है और दूसरा फायदा यह होता है कि बच्चे धारा प्रवा पढ़ने लगते हैं समझ कर पढ़ने लगते हैं और उनमें यह आत्मविश्वास आता है क हाँ यह जो लेंगविज है इसको हम पूरे पूरे वाक्य पढ़ लेते हैं हर वर्ड पर हमको अटकना नहीं पढ़ता